अस्सलामुअलैकुम my kitchen army, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो जी आज मैं आप लोगों को बनाना सिखाऊंगी doughnuts. Donuts की एक बहुत ही अच्छी रेसिपी मैं आप लोगों के लिए आज लाई हूँ। Donuts बहुत ही सॉफ्ट, बहुत ही फ्लफ़ी और बहुत ही फ्लेवरफुल बन के तैयार होंगे। इसका जायका इतना अच्छा होगा कि आप लोगों के ये donuts फेवरेट हो जाएंगे। आप रेसिपी को बिल्कुल इसी तरीके से फॉलो करके बनाइएगा और इंशाल्लाह आपके donuts भी बहुत ही अच्छे बन के तैयार होंगे। रेसिपी के लास्ट पे हम donuts को बहुत ही अच्छे तरीके से डेकोरेट करेंगे, तो उसको मिस मत कीजिएगा। रेसिपी को पूरा देखिएगा। रेसिपी पसंद आए तो लाइक ज़रूर से कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आइए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम एक बोल में 600 ग्राम्स all purpose flour यानी कि 600 ग्राम मैदा डाल लेंगे। साथ ही हम इसमें ऐड कर लेंगे 50 ग्राम्स powdered sugar यानी कि पाउडर चीनी जो होती है, सिंपल वाइट चीनी को आप ग्राइंडर में पीस लें। 1 टीस्पून salt यानी कि नमक एक चाय का चम्मच, 11 ग्राम instant dry yeast एक sachet यानी कि एक पैकेट जो सिंपल आता है इस तरीके का 11 ग्राम का वो आप ले लें। इसको मिक्स कर लेंगे। तो देखिए ये अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब हम 100 ग्राम्स butter या मार्जरीन ले लेंगे। यहाँ पे मैं मार्जरीन का इस्तेमाल कर रही हूँ क्योंकि इसका फ्लेवर जो है वो हमारे donuts को बहुत ज़्यादा इन्हेंस करता है। इसको अच्छे से हम मैदे में मिक्स कर लेंगे, पूरे मक्खन को अच्छे से मैदे में मिक्स कर लेंगे। तो देखिए इस तरीके से अच्छे से मैंने इसको मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें ऐड कर लेंगे दो अंडे। अंडे जो है वो रूम टेम्परेचर पे होने चाहिए और अगर आप लोग एगलेस donut की रेसिपी चाहते हैं तो आप आई बटन चेक कर लें, वहाँ पर रेसिपी आ रही होगी। One teaspoon vanilla essence, 260 grams milk. दूध जो है वो हल्का सा गर्म यानी कि नीम गर्म होना चाहिए। इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे अगर आप लोगों के पास स्टैंड मिक्सर हो तो डो बनाने में बहुत आसानी हो जाएगी। यहाँ मेरे पास नहीं है इसलिए मैं इसको हाथों से ही गूंद दूँगी। तो जब ये अच्छे से इकट्ठा होने लगेगा तो हम वुडन स्पैचुला को हटा लेंगे और हाथों की मदद से आटे को अच्छे से 10 से 15 मिनट के लिए गूंद लेंगे। बिल्कुल मज़ीद पानी या मैदा ऐड नहीं करेंगे। तो देखिए अच्छे से मैंने इसको गूंद लिया है। आटा बहुत सॉफ्ट है और इतना ही सॉफ्ट आटा होना चाहिए donuts बनाने के लिए, क्योंकि जितना सॉफ्ट हमारा आटा होता है उतने ही सॉफ्ट हमारे donuts बनते हैं।
डो को निकाल के हम इसमें डाल देंगे। डो को देखिए आप, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है बट हाथों पे नहीं चिपक रही है। इसी तरीके की डो होनी चाहिए आपकी भी। ये देखिए, बहुत ही ज़बरदस्त सी डो हमारी तैयार है। इसको हम बोल में डाल देंगे ग्रीस किए हुए। और अब हम इसको प्लास्टिक फॉइल से कवर करके राइज होने के लिए छोड़ देंगे तब तक जब तक ये साइज़ में जो है वो डबल ना हो जाए। तो देखिए साइज़ में डो जो है वो डबल हो चुकी है। तकरीबन आधा घंटा लगा है। आजकल मौसम भी इतना गर्म नहीं है, पर फिर भी आधा घंटा लगा है इसको राइज़ होने में। ये देखिए कितनी ज़बरदस्त डो पूरी राइज़ हो चुकी है। अब हम इसको थोड़ा सा ऐसे साइड से अलहदा कर लेंगे, क्योंकि हमने बोल को ग्रीस किया था, इसलिए डो जो है वो बोल से नहीं चिपकेगी। अभी आप देखिएगा आराम से निकल जाएगी। काउंटर पे थोड़ा सा मैदा डस्ट कर लेंगे हम। इस पे डो को निकाल लेंगे तो डो आराम से निकल जाएगी बोल से। ये देखिए, इस पे थोड़ा सा मैदा छिड़क देंगे। और अब हम रोलिंग पिन यानी कि बेलन की मदद से इसको अच्छे से बेल लेंगे। ये देखिए, हर तरफ से एकदम सेम होना चाहिए। तो देखिए मैंने इसको अच्छे से बेल लिया है। ये तकरीबन 1.2 सेंटीमीटर्स इसकी थिकनेस है। अब हम donut कटर ले लेंगे और donuts को काट लेंगे। लेकिन अगर आप लोगों के पास donut कटर ना हो तो कोई मसला नहीं है। बड़ा गोल काटने के लिए आप कोई ग्लास ले लें और छोटा गोल काटने के लिए आप कोई बॉटल का कैप या फिर कोई नोज़ल ले लें। तो देखिए मैंने तमाम doughnuts काट लिए हैं। अब हम ये साइड वाली डो जो है वो उसको उठा लेंगे और इसको जो है हम वापस से बेल के काट लेंगे। अब हम donuts के जो होल्स हैं इस तरीके से ये भी निकाल लेंगे।
अब हम काउंटर पे थोड़ा सा मैदा डस्ट कर लेंगे और donuts को थोड़े थोड़े डिस्टेंस से इस तरीके से रख देंगे। याद रहे काउंटर पे अच्छे से मैदा लगा होना चाहिए, वरना donuts काउंटर से चिपक जाएंगे। इसको हम राइज होने के लिए छोड़ देंगे तकरीबन पंद्रह मिनट के लिए। तब तक हम ऑयल को गर्म कर लेंगे लो फ्लेम पे। लो फ्लेम पे ही ऑयल को गर्म करेंगे और donuts डीप फ्राई होते हैं, इसलिए ऑयल थोड़ा ज़्यादा होना चाहिए। तो देखिए तकरीबन पंद्रह मिनट हो चुके हैं। अब हम ऑयल का टेम्परेचर चेक करने के लिए डो का पीस डालेंगे ऑयल में और अगर वो फटाफट से इस तरीके से ऊपर आ जाएगा तो इसका मतलब है परफेक्ट टेम्परेचर है हमारे donuts को फ्राई करने के लिए। Donuts भी यहाँ पे राइज हो चुके हैं, देखिए। इसको ले लेंगे और ऑयल में डालेंगे। एक वक्त में हम पाँच या फिर चार donuts फ्राई करेंगे, कढ़ाई को बहुत ज़्यादा फुल नहीं करेंगे। चालीस सेकंड एक तरफ से फ्राई करेंगे हम और चालीस सेकंड दूसरी तरफ से फ्राई कर लेंगे। चालीस सेकंड के बाद हम इसकी साइड जो है वो चेंज कर लेंगे और इसको दूसरी तरफ से भी अच्छे से पकने के लिए छोड़ देंगे। तो देखिए दोनों तरफ से donuts जो हैं वो अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। इसको हम निकाल लेंगे और किसी छन्ने वाली चीज़ पे रखेंगे ताकि इसमें जितना भी एक्स्ट्रा ऑयल है साइड्स पे वो बिल्कुल रिमूव हो जाए। अगर आप donuts को बहुत हाई टेम्परेचर पे फ्राई करेंगे, बहुत गर्म तेल में, तो donuts डार्क ब्राउन हो जाएंगे, वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता क्योंकि donuts जो है वो गोल्डन अच्छे लगते हैं, गोल्डन ब्राउन से होने चाहिए। और अगर आप लोग बहुत ही लो फ्लेम पे यानी कि हल्के तेल के ताव में इसको हम फ्राई करेंगे, वैसे तो हम इसको हल्के तेल में ही गर्म करते हैं, लेकिन अगर बहुत ज़्यादा हल्का तेल का टेम्परेचर होगा तो फिर आपके donuts जो है वो ऑयल को पी लेंगे और फिर बहुत ही ऑयली से donuts बनेंगे। तो इसलिए आप ध्यान रखिएगा कि टेम्परेचर बिल्कुल परफेक्ट हो। अगर आपके लोगों के पास थर्मोमीटर हो तो 160 डिग्री सेल्सियस होना चाहिए टेम्परेचर। तो देखिए मैंने तमाम donuts को फ्राई कर लिया है। अगर आप इस स्टेज पे आप सादे donuts खाना चाहते हैं तो ये काफ़ी फीके होंगे क्योंकि हमने इसमें सिर्फ और सिर्फ 50 ग्राम्स powdered sugar डाली है। अगर आप लोग सादे donuts खाना चाहते हैं तो आपको चीनी बढ़ानी पड़ेगी, लाइक आपको 100 ग्राम्स तो डालना पड़ेगा ताकि मीठा हो Doughnut. ये अभी इतना ज़्यादा मीठा नहीं है क्योंकि हम इसके ऊपर जो चॉकलेट लगाएंगे वो ऑलरेडी बहुत स्वीट होगी, जो टॉपिंग स्प्रिंकल्स लगाएंगे, इसलिए मैंने इसको फीका ही रखा है, काफ़ी मीठा नहीं किया है। Donuts पे वाइट मेल्टेड चॉकलेट लगा लेंगे। मैंने चॉकलेट इस तरह से मेल्ट की है कि मैंने एक सॉस पैन में पानी डाला, उसको बिल्कुल लो फ्लेम पे रखा, उसके ऊपर सॉस पैन पे एक बोल रख के उसमें चॉकलेट डाली है, कुछ भी ऐड नहीं किया है, चॉकलेट खुद ही मेल्ट हो जाएगी, बस आपको उसको मिक्स करना है। यहाँ पे मैंने दो बोल्स में वाइट चॉकलेट निकाली है, एक में मैंने येलो फूड कलर डाल लिया है और एक में पिंक, और इसको मिक्स करके इस तरह से इसको भी donuts पे लगा लेंगे। ये सिंपल dark chocolate है, इसको भी donuts पे लगा लेंगे।
हम donut को डेकोरेट करने के लिए थोड़ी सी वाइट चॉकलेट को पाइपिंग बैग में डाल लेंगे। देखिए, donuts आप जिस तरीके से चाहें उस तरीके से डेकोरेट कर सकते हैं, कोई मसला नहीं है। वाइट चॉकलेट, dark chocolate आजकल मार्केट में आसानी से मिल जाती है, जबकि donuts को सबसे बेस्ट कॉम्प्लीमेंट करती है, इसलिए मैंने यहाँ पे चॉकलेट्स का इस्तेमाल किया है। अगर आप लोगों के पास चॉकलेट्स ना हो तो आप ग्लेज़ बना सकते हैं। मैं दो रेसिपीज़ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, दोनों में मैंने केक के लिए ग्लेज़ बनाई है, वही आप ग्लेज़ donuts में भी इस्तेमाल कर सकते हैं, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है अगर आप लोगों के पास चॉकलेट ना हो। और कोई भी आइसिंग ग्लेज चॉकलेट लगाने के बाद हम इसके ऊपर इस तरीके से स्प्रिंकल्स डाल सकते हैं। अपनी मर्ज़ी से donuts को डेकोरेट करेंगे। अब हम donuts के लिए बहुत ही मज़ेदार सी शुगर ग्लेज कोटिंग बनाएंगे, तो उसके लिए हम हाफ कप आइसिंग शुगर ले लेंगे, साथ ही इसमें ऐड कर लेंगे 1 टेबल स्पून मिल्क। इसको मिक्स कर लेंगे। तो देखिए ये अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब donut को हम इसके अंदर इस तरीके से कवर कर लेंगे और यहाँ पे शुगर ग्लेज कोटिंग वाले donut को लेके थोड़ा सा कास्टर शुगर में डिप कर लेंगे। तो ये बिल्कुल बेस्ट सा donut बन के तैयार हो जाएगा, क्योंकि मैंने आपको पहले भी बताया donut मैंने बहुत मीठे नहीं बनाए, तो एकदम ऊपर की मिठास को donut बिल्कुल अच्छे से कॉम्प्लीमेंट करेगा। तो देखिए कितने ज़बरदस्त से donuts बन के तैयार हुए हैं। अगर से आपको इसकी रेसिपी पसंद आई तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरी वीडियोस देखते रहिए। अल्लाह हाफिज़।